नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में चर्चित व्यवसाय के कई ठिकानों पर ED की दबिश। NCC परीक्षा का पेपर लीक, हेडक्वार्टर ने की कार्रवाई। सक्षमता परीक्षा के लिए एक लाख से अधिक शिक्षकों ने किया आवेदन। IGIMS में जल्द 24 घंटे मिलेगी नेत्र इमरजेंसी सहित कई सुविधा। रविंद्र जडेजा को प्लेयर ऑफ the match का मिला खिताब। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षा विभाग की ट्रेनिंग में शामिल नहीं होंगे यूनिवर्सिटी के अफसर। पटना के चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय में शिक्षा विभाग ने दो दिवसीय ट्रेनिंग कार्यक्रम का आयोजन किया और इसमें कुलपति को शामिल होने का आदेश था। इसके लिए राज्यपाल से अनुमति मांगी गई। राज्यपाल के प्रधान सचिव रॉबर्ट एल चोंग्थू ने कहा है कि राज्यपाल सह कुलाधिपति ने इसमें भाग लेने की अनुमति नहीं दी है। आपको बता दें कि राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के कामकाज की समीक्षा और उनके आगे होने वाली कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार करने के लिए दो और तीन मार्च को कार्यक्रम का आयोजन किया गया और इसमें वित्तीय नियमावली और वार्षिक बजट पर चर्चा तय है। और इसके अलावा एकेडमिक कैलेंडर, विद्यार्थियों के निबंधन, अंक सूची, मूल प्रमाण पत्र और माइग्रेशन के बारे में भी इसमें ट्रेनिंग दी जाएगी। Bihar में चर्चित व्यवसाय के कई ठिकानों पर ED की दबिश। Bihar के रक्सौल के चर्चित व्यवसायी रामशंकर प्रसाद के कई ठिकानों पर ED की छापेमारी हुई। ED ने Hari Bazar, Naga road, bus stand, bank road सहित कई ठिकानों पर छापेमारी की है और उसमें दुर्लभ मूर्तियों के साथ करोड़ों के नकदी, जेवरात, भूमि के दस्तावेज, बैंक पासबुक सहित अन्य सामानों को बरामद किया गया। बताया जाता है कि मकान में तहखाना और पलंग के बॉक्स में नोटों की गड्डी, गहना और मकान जमीन का दस्तावेज रखा गया था। बताया जा रहा है कि 10 करोड़ से अधिक की संपत्ति जब्त की गई है, हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। वहीं नोटों की गिनती के लिए मशीन मंगवाया गया। इधर व्यवसायी और उसका भाई फरार है। फिलहाल संपत्ति को सुरक्षाकर्मी की निगरानी में रखा गया है। वहीं व्यवसायी के नेपाल में भी संपत्ति अर्जित करने की बात कही जा रही है। Bihar में लाखों PACS सदस्यों की सदस्यता पर खतरा। Bihar में हाईकोर्ट के आदेश के बाद लाखों PACS सदस्यों के सदस्यता खतरे में है। फिलहाल यहां एक करोड़ चालीस लाख PACS सदस्य है। हाईकोर्ट ने सहकारी सोसाइटी नियमावली उन्नीस सौ उनसठ के नियम सात चार को अवैध घोषित किया और उसके बाद भी इस नियमावली से सदस्य का चयन हुआ। अब सदस्यता संबंधित व्यक्तियों के कारण जानते हुए उनकी सदस्यता रद्द की जा सकती है। इधर कोर्ट के आदेश के बाद सहकारिता विभाग ने जिलों को निर्देश दिया है। सहायक निबंधन और डीसीओ को निर्णय लेने के लिए कहा गया। इनकी संख्या लाखों में है और सहकारिता विभाग ऐसे सदस्यों की संख्या का आकलन कर रहा है। action में विधानसभा के नए अध्यक्ष जवाब देने के दौरान मंत्री को टोका।
विधानसभा के नए अध्यक्ष बनने के बाद नंद किशोर यादव एक्शन में नजर आ रहे हैं। दरअसल मंत्री विजेंद्र यादव विपक्ष के विधायक के सवाल का सदन में जवाब दे रहे थे और उस पर नंद किशोर यादव ने सदन की गरिमा याद दिलाई और उन्हें खड़े होकर जवाब देने के लिए कहा और उसके बाद मंत्री ने खड़े होकर अपने जवाब को सभी के बीच रखा। आपको बता दें कि विधानसभा क्षेत्र में कब्रिस्तानों की घेराबंदी के मामले को सदन में उठाया गया और इसमें विपक्ष के साथ साथ पक्ष के विधायक भी शामिल थे। इस पर मंत्री ने बैठे बैठे जवाब दिया और कहा कि हो जाएगा। इस पर नंदकिशोर यादव ने कहा कि ठीक है, लेकिन खड़ा होकर ना बताइएगा। एनसीसी सी सर्टिफिकेट परीक्षा का पेपर लीक हो गया और ये पेपर सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था और इसके बाद निदेशालय ने परीक्षा को रद्द कर दिया। इधर एनसीसी मुख्यालय के अधिकारियों ने पेपर लीक मामले की जांच शुरू कर दी। मुख्यालय इस मामले में काफी सख्त है और इससे पहले साल 2022 में भी एनसीसी की परीक्षा का पेपर लीक हुआ था। स्थानीय स्तर पर इस मामले की जांच जारी है। मुजफ्फरपुर एनसीसी ग्रुप हेडक्वार्टर के कमांडेंट ब्रिगेडियर नीलमणि ने एग्जाम के रद्द करने की पुष्टि कर दी है। जल्द ही नई परीक्षा की तिथि को घोषित किया जाएगा। पेपर लीक मामले की पुलिस के स्तर से भी जांच हो रही है। लिखित परीक्षा के लिए पहुंचे कैडेटों की प्रैक्टिकल परीक्षा ली गई और इसमें सात सौ उनचालीस कैडेट शामिल हुए। वहीं परीक्षा के लिए आए प्रश्न पत्र को एनसीसी निदेशालय के वरीय सैन्य अधिकारियों के निर्देश पर जला दिया गया है। सक्षमता परीक्षा के लिए एक लाख से अधिक शिक्षकों ने किया आवेदन। Bihar में सक्षमता परीक्षा के लिए एक लाख पचास हजार शिक्षकों ने आवेदन कर दिया है। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिलाने के लिए परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है और आवेदन करने के लिए आज आखिरी तारीख है। इससे पहले आवेदन की तारीख 15 फरवरी तय थी, लेकिन फिर इसे बढ़ाकर 19 फरवरी कर दिया गया। आपको बता दें कि बड़ी संख्या में शिक्षक इस परीक्षा का विरोध कर रहे हैं और इसके बाद कई शिक्षकों ने परीक्षा के लिए आवेदन नहीं किया और फिलहाल शिक्षकों को परीक्षा पास करने के लिए पांच मौके मिलेंगे। दो बार ऑफलाइन परीक्षा का आयोजन होगा। 26 फरवरी से यह परीक्षा ली जाएगी और इसमें कुल उनसठ विषयों की परीक्षा हो रही है और इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है। IGIMS में जल्द 24 घंटे मिलेगी नेत्र इमरजेंसी सहित कई सुविधा। IGIMS में नेत्र विभाग के लिए पांच मंजिले भवन का निर्माण कार्य किया जा रहा है। इसमें इसमें मार्च तक पहले चरण का निर्माण कार्य हो जाएगा और उसके बाद नेत्र इमरजेंसी स्पेशलिटी क्लिनिक जांच सहित ओपीडी की 24 घंटे सुविधा मिलेगी। फिलहाल वार्ड और ओटी पुराने भवन में स्थित है। दो महीने में इसका निर्माण कार्य हो जाएगा। यहाँ एक सौ चौवन बेड की व्यवस्था होगी और इसमें हर साल करीब तीन लाख मरीजों का इलाज किया जाएगा। बच्चों की आंख से जुड़े सभी बीमारियों का इलाज यहाँ पर होगा। ऐसी सुविधाएं बहाल की जाएगी जिसके कारण मरीजों को इलाज के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Bihar पुलिस का अधिकारी बन साइबर शातिर लगा रहे चूना।
Bihar में साइबर अपराध के कई प्रकार के मामले सामने आ रहे हैं और इसी कड़ी में साइबर शातिर Bihar Police का अधिकारी बन लोगों को चूना लगा रहे हैं। ये कॉल करके घर के किसी सदस्य के गिरफ्तार होने की बात कहते हैं और पुलिस बन पैसों की मांग करते हैं। यूपीआई के जरिए रुपए मंगवा भी रहे हैं। ये मुजफ्फरपुर जिले के मारीपुर इलाके के कई लोगों को ऐसे कॉल आए और करीब आधा दर्जन लोगों ने थाने में शिकायत दर्ज कराई। इसमें एक महिला से तिरासी हजार रुपए की ठगी हुई है। उससे साइबर शातिर ने कहा कि उसका बेटा गिरफ्तार हो गया, इसे बचाने के लिए डिजिटल पेमेंट करना होगा। बाद में महिला को पता चला कि वो ठगी का शिकार हो चुकी है। जानकारी के अनुसार कई जिलों में ऐसी ठगी की घटना सामने आई। Tejashwi Yadav ने पुराना वीडियो शेयर कर सीएम नीतीश कुमार पर साधा निशाना। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav ने एक पुराना वीडियो शेयर करके सीएम नीतीश कुमार से सवाल किया है। सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर करके पूर्व डिप्टी सीएम ने लिखा कि साल 2022 में उन्होंने 10 लाख लोगों को नौकरी देने की घोषणा करवाई थी। उस दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसे असंभव बताया और 17 महीने डिप्टी सीएम के तौर पर 4 लाख से अधिक लोगों को नौकरी दी गई, जबकि 3 लाख लोगों को नौकरी मिलने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है और इन्हें इसी साल नौकरी मिल जाएगी, इन्हें जल्द ही नौकरी मिलेगी। आपको बता दें कि Tejashwi Yadav नौकरी के मुद्दे पर मुख्यमंत्री को निशाने पर ले रहे हैं। इन्होंने बताया कि सीएम ने पहले नौकरी देने की बात पर कहा था कि पैसा क्या आसमान से आएगा। Tejashwi Yadav ने सीएम नीतीश पर बोला हमला, जदयू ने लगाया बड़ा आरोप। Tejashwi Yadav ने सोशल मीडिया पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला और साथ ही कहा है कि 10 लाख लोगों को नौकरी देने के संकल्प को सीएम ने असंभव बताया था। उन्होंने ये भी कहा था कि पैसा कहां से आएगा, लेकिन मैंने सीएम से नौकरी देने की घोषणा करवाई। वहीं अब इस पर जदयू के प्रवक्ता नीरज कुमार ने बड़ा आरोप लगाया है और इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि Tejashwi Yadav की हेराफेरी करने की मंशा थी। उन्होंने बताया कि पूर्व डिप्टी सीएम तो लैंड फॉर जॉब मामले के लिए जाने जाते हैं, नौकरी देना तो सीएम नीतीश कुमार की कार्यप्रणाली का हिस्सा है। नीरज कुमार ने कहा है कि अलग होने का ये कारण था कि नौकरी में हेराफेरी की मंशा थी। केंद्रीय मंत्री Giriraj singh ने इंडिया गठबंधन पर बोला हमला, कहा ये वंशवाद का प्रतीक। केंद्रीय मंत्री और बीजेपी से सांसद Giriraj singh ने इंडिया गठबंधन पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि ये परिवारवाद का प्रतीक है। लालू यादव अपने बेटे Tejashwi Yadav को सीएम बनाना चाहते हैं। केंद्रीय मंत्री ने लालू यादव, स्टालिन और ममता बनर्जी पर परिवारवाद का आरोप लगाया। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ करते हुए कहा है कि उन्हें संत और राष्ट्रवाद का प्रतीक माना जाता है। साल 2014 में चुनाव जीतने के बाद उन्होंने पहले दिन ही लोकतंत्र के मंदिर के सीढ़ी को प्रणाम किया था। वे संत हैं और उनके अकाउंट में पैसा नहीं है, उनके पास कोई जमीन या मकान नहीं है। वे देश के लिए जीते हैं और राष्ट्र के लिए ही मरते हैं, जबकि दूसरे दल परिवारवाद को आगे बढ़ा रहे हैं।
राबड़ी देवी के नेतृत्व में विधायकों ने लगाए नारे। विधान परिषद में विरोधी दल का नेता चुने जाने के बाद राबड़ी देवी पहली बार सदन पहुंची और इस दौरान इन्होंने पार्टी के नेताओं के साथ प्रदर्शन किया। विधान परिषद की कार्यवाही शुरू होने से पहले विधायकों ने राबड़ी देवी के नेतृत्व में जमकर नारे लगाए। वहीं विरोधी दल के सचेतक सुनील कुमार सिंह ने भी यहाँ मौजूद थे और इन्होंने भी नारे लगाए। इन्होंने Bihar के मुख्यमंत्री पर विधायकों को डराने का आरोप लगाया। सुनील सिंह ने कहा है कि सीएम नीतीश कुमार एक भ्रष्टाचारी नेता है। वहीं राबड़ी देवी ने विधायकों को डराना बंद करने की बात कही है। उप मुख्यमंत्री Samrat Chaudhary को अपनी गाड़ी में बैठाकर विधानसभा पहुंचे सीएम नीतीश कुमार। Bihar विधानसभा के बजट के चौथे दिन उप मुख्यमंत्री Samrat Chaudhary को अपनी गाड़ी में बैठाकर सीएम नीतीश कुमार विधानसभा पहुंचे। सदन में साल 2024-25 के बजट सत्र पर चर्चा हुई। मालूम हो कि विपक्षी दल की अपराध के मुद्दे पर सरकार को घेरने की तैयारी है। Bihar विधानसभा के बजट सत्र की कार्यवाही लगातार हंगामेदार हो रही है। विपक्ष के सदस्य कई मुद्दों पर सदन में हंगामे कर रहे हैं और सरकार ने पूर्व डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav और राजद और कांग्रेस के पूर्व मंत्रियों के खिलाफ समीक्षा का फैसला किया और इसके बाद सदन हंगामेदार है। तेज प्रताप यादव ने कहा, छह साल से किया जा रहा परेशान। Bihar सरकार के पूर्व मंत्री तेज प्रताप यादव ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट किया और उन्होंने कहा है कि छह साल से हमें परेशान किया जा रहा है। हालांकि उन्होंने साफ तौर पर यह नहीं कहा है कि इन्हें किस मामले में परेशान किया जा रहा है और इसके बाद कई तरह के मायने निकाले जा रहे हैं। इनके परिवार पर ED और सीबीआई की कार्रवाई हो रही है और ये मामला लैंड फॉर जॉब से संबंधित है। वहीं दूसरे मामले में वे अपने पारिवारिक परेशानी का जिक्र कर सकते हैं। दरअसल साल 2018 में इनकी शादी हुई थी और उसके छह साल पूरे हो गए। उनके पारिवारिक जीवन में कई तरह की परेशानी है। वहीं इस पोस्ट का असल कारण तेज प्रताप यादव ही बता सकते हैं। रविंद्र जडेजा को प्लेयर ऑफ द मैच का मिला खिताब। इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के तीसरे टेस्ट मैच में भारत ने ऐतिहासिक जीत दर्ज की है और इसमें रविंद्र जडेजा और यशस्वी जायसवाल ने शानदार प्रदर्शन किया। भारत ने चार सौ चौंतीस रनों पर जीत अपने नाम किया। रविंद्र जडेजा को प्लेयर ऑफ द मैच के खिताब से नवाजा गया। इन्होंने कुल सात विकेट लिए और शतक भी जड़ा है। जडेजा ने 200 टेस्ट विकेट पूरा किया और सबसे अधिक प्लेयर ऑफ द मैच के खिताब को अपने नाम करने में इन्होंने अनिल कुंबले से बराबरी कर ली। आपको बता दें कि इन्होंने प्लेयर टेस्ट मैच में 10 बार प्लेयर ऑफ द मैच के खिताब को हासिल किया। वहीं अनिल कुंबले ने 9 बार प्लेयर ऑफ द मैच का खिताब जीता है। इसमें सचिन तेंदुलकर और विराट कोहली का भी नाम शामिल है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रविराज, राजकिशोर महतो, सदुल्ला पालवी, रवि कुमार राम, नंदकिशोर राय, गोनर शर्मा, कुलदीप कुमार, संजीव कुमार, धर्मेंद्र कुमार, रंजीत मिश्रा, छोटू राजा, विनोद कुमार यादव, कुलदीप कुमार, नवल किशोर झा।
इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, इंडिया बनाम इंग्लैंड के तीसरे टेस्ट मैच में भारत के किस खिलाड़ी ने आपको सबसे अधिक प्रभावित किया? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।